नमस्कार साथियों, स्वागत और अभिनंदन आप सभी का। साथियों, आज चर्चा करेंगे आपके फरवरी माह 2022 करंट जीके की, यानी कि अपनी जो सीरीज चल रही है मंथली करंट जीके की, आइए उसी सेशन को बढ़ाते हैं आगे। और आज जो चर्चा होगी वो होगी आपके फरवरी माह 2022 राजस्थान करंट जीके की। आइए एक एक बिंदु के बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले एक योजना के बारे में। योजना है साथियों आपके प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, जो लागू हुई थी 2015 के अंदर। ये योजना किससे संबंधित है? तो लघु सिंचाई में ड्रिप पद्धति पर आधारित जल प्रबंधन की व्यवस्था के लिए जो योजना थी वो थी आपके प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। आप कहेंगे सर 2015 में लागू हुई तो अब क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि जब ये योजना शुरू हुई थी तो जो भागीदारी हुआ करती थी वो केंद्र की थी 60% और राज्य की कितनी थी 40%। लेकिन अब इसे बढ़ाकर कितना कर दिया है वर्तमान में, केंद्र सरकार करेगी 75, जबकि राज्य सरकार कितना खर्च करेगी 25। ये थी आज की योजना, एक प्रमुख महत्वपूर्ण प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। आइए चर्चा और कुछ अन्य बिंदुओं के बारे में करते हैं। एक है आपके सजग ग्राम योजना, ये कौन सी है? दो प्रकार के क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट। सजग ग्राम योजना, पहली बात तो पूछा जाए कि इनका संबंध किससे है, तो याद रखिएगा भ्रष्टाचार से मुक्ति हेतु। मतलब जो भ्रष्टाचार बढ़ रहा है गांवों के अंदर, चाहे कोई भी अधिकारी हो, चाहे वो पटवारी हो, ग्राम सेवक हो, कोई भी अधिकारी हो, भ्रष्टाचार जो बढ़ रहा है, भ्रष्टाचार से मुक्ति हेतु ग्राम क्षेत्रों के अंदर एक योजना शुरू की गई है जिसका नाम क्या है? सजग ग्राम योजना। कब से? तो आपके सामने है, देख लीजिए, 6 दिसंबर 2021। ये थोड़ा सा याद रखिए, पूछा जा सकता है कि निम्न में से भ्रष्टाचार से मुक्ति हेतु कौन सी योजना है, तो सजग ग्राम योजना। कुछ और बिंदु और देखिए, जैसे आपके सामने देखिए एक पुस्तक है जिसका नाम है संविधान संस्कृति और राष्ट्र। इस पुस्तक के लेखक हैं राज्यपाल कलराज मिश्र। आपको पूछा जा सकता है कि इस पुस्तक का लोकार्पण किनके द्वारा किया गया, तो याद रखिएगा भारत के उपराष्ट्रपति जिनका नाम है एम वेंकैया नायडू। और कहां पर किया गया? जोधपुर में। क्लियर। संविधान संस्कृति और राष्ट्र पुस्तक के लेखक कौन? तो राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र। लोकार्पण किनके द्वारा किया गया? तो भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू। और कहां पर? याद रखिएगा जोधपुर के अंदर। एक देखिए राजस्थान टूरिज्म जो ऐप है उसके ब्रांड एम्बेसडर कौन? तो याद रखिएगा Karishma Hada. Direct one liner पूछा जा सकता है कि राजस्थान टूरिज्म ऐप का ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में कौन है? करिश्मा हाड़ा। क्योंकि कल के सेशन के अंदर हमने देखा था कि आपके बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन? अवनी लखेरा। और उधर राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग के ब्रांड एम्बेसडर कौन? तो देवेंद्र झांझड़िया। उसी प्रकार याद रखिएगा करिश्मा हाड़ा किसकी? तो राजस्थान टूरिज्म ऐप के ब्रांड एम्बेसडर। एक याद रखिएगा, आप सभी जानते हैं कि बजट की घोषणा भी थी, वागड़ टूरिज्म सर्किट निम्न में से किन जिलों में स्थापित किया जाएगा? तो याद रखिएगा डूंगरपुर वे बांसवाड़ा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वागड़ टूरिज्म सर्किट डूंगरपुर वे बांसवाड़ा। नेक्स्ट देखिए, एक है आपको कि भारत रत्न जिनका हाल के अंदर निधन हुआ था, लता मंगेशकर को मानद उपाधि निम्न में से राजस्थान के कौन से विश्वविद्यालय द्वारा दी जाएगी? यह बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है कि भारत रत्न लता मंगेशकर को राजस्थान की कौन सी विश्वविद्यालय द्वारा मानद उपाधि दी जाएगी? तो याद रखिएगा डॉक्टर जयनारायण विश्वविद्यालय जोधपुर द्वारा, जिनका अभी अठारहवां दीक्षांत समारोह था ना, उसी उपलक्ष्य पर लता मंगेशकर को मानद उपाधि से सम्मानित किया गया था। यह बात जरूर याद रखिए। एक देखिए और एक है आपके राजस्थान किसान जो आयोग है ना, उसके अध्यक्ष बने हैं नवीनतम कौन? तो याद रखिए Mahadev Singh Khandela. Direct one liner पूछ सकता है, राजस्थान किसान आयोग के अध्यक्ष कौन बने? महादेव सिंह खंडेला। ठीक है, एक याद रखिए Rajasthan university for health science जो आपके जयपुर के अंदर है, इनके नए कुलपति कौन बने? तो याद रखिएगा doctor Sudhir Bhandari. Rajasthan university for health science जो जयपुर के अंदर है, इनके नए कुलपति कौन? तो याद रखिए सुधीर भंडारी। एक आपके देखिए, आपको पूछा जाए फ्लोर अवार्ड्स फॉर एक्सीलेंस 2022, floor awards of excellence 2022 जिसका आयोजन कहां किया गया था? नई दिल्ली के अंदर, और किसके द्वारा? तो फिक्की के द्वारा किया गया। ये अवार्ड किस क्षेत्र में दिए जाते हैं? तो महिला सशक्तिकरण के तहत। उसी के तहत किन्हें सम्मानित किया गया? देखिए रूमा देवी, अवनी लखेरा और निधि ठोलिया को याद रखिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पूछा जा सकता है कि हाल ही में नई दिल्ली में फिक्की द्वारा आयोजित फ्लोर अवार्ड्स ऑफ एक्सीलेंस से किन्हें सम्मानित किया गया? तो रूमा देवी, अवनी लखेरा और निधि ठोलिया। अगली बातें देखिए, अब कुछ उत्सव है, कुछ अभियान है, वो देखिए। एक है आपके मरु महोत्सव। मरु महोत्सव जो आपके 14, 15 और 16 त्रिदिवसीय मरु महोत्सव था, जो आपके 14 से लेकर 16 फरवरी 2022 में कहां पर आयोजित हुआ? तो पूनम स्टेडियम जो कहां पर है? जैसलमेर के अंदर। इसकी थीम क्या थी? तो हौसलों की नई उड़ान। कौन सी थीम थी? हौसलों की नई उड़ान। और इसके तहत मिस मूमल का अवार्ड किसे मिला था? तो याद रखिएगा पायल खत्री को। किसे दिया गया था? पायल खत्री को। एक आपके बाड़मेर से संबंधित अभियान है हरियालो बायतू अभियान, मतलब जो औषधि पौधारोपण किया जा रहा है ना, इसी पौधारोपण योजना के तहत बाड़मेर के अंदर एक अभियान चलाया गया जिसका नाम है हरियालो बायतू अभियान।
ठीक है, एक ये देखिए, ये अपने राजस्थान का सबसे बड़ा अभी तक जो कैरियर काउंसलिंग वर्कशॉप मान लीजिए मेले का जो आयोजन हुआ था वो बीकानेर के अंदर हुआ था। लगभग एक लाख से अधिक विद्यार्थी यहाँ आए थे। कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो देखिए। आपको पूछा जाए हाल ही में परामर्श 2022 जो कि एक मेगा कैरियर काउंसलिंग वर्कशॉप के रूप में चलाया गया, निम्न में से कौन से जिले में? याद रखिएगा बीकानेर में। ठीक है, या फिर ऐसा भी पूछा जा सकता है कि हाल ही के अंदर बीकानेर में परामर्श 2022 का आयोजन किया गया जिसका संबंध था, तो याद रखिए कैरियर काउंसलिंग से। कैसे भी पूछ सकता है। ठीक है, एक ये देखिए आपके भरतपुर स्थापना दिवस कब मनाया गया, तो 19 फरवरी 2022 को, और ये कौन सा था, तो याद रखिए 289, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। भरतपुर स्थापना दिवस 19 फरवरी 2022 को जो मनाया गया वो कौन से नंबर का था। नेक्स्ट देखिए अगले कुछ और बिंदु। एक आपको पूछा जाए कि राजस्थान के कितने जिलों में ट्रैफिक पार्क स्थापित किए जाएंगे, तो 17 जिलों में। कितने जिलों के अंदर? 17 जिलों में क्या स्थापित होंगे ट्रैफिक पार्क। ये बजट की घोषणा थी। एक है आपके ई दाखिल पोर्टल, इनका संबंध किससे है, तो याद रखिए राजस्थान राज्य उपभोक्ता विवाद से, उपभोक्ता जो विवाद आयोग है ना उनसे संबंधित है। और इस पोर्टल को कब जारी किया गया, तो 28 जनवरी 2022 को, और किनके द्वारा, तो बनवारी लाल शर्मा द्वारा, याद रखिएगा। ठीक है, डायरेक्ट पूछ लेगा ई दाखिल पोर्टल का संबंध किस विभाग से है, तो राजस्थान राज्य उपभोक्ता विवाद। अब देखिए एक और, प्रदेश का दूसरा स्पोर्ट्स स्कूल कहां पर खोला जाएगा, जोधपुर के अंदर। मतलब पहला कहां पर है, याद रखिएगा बीकानेर में, शार्दुल स्पोर्ट्स है ये बीकानेर के अंदर। अब खुलेगा प्रदेश का दूसरा स्पोर्ट्स स्कूल जो कहां पर खुलेगा, जोधपुर में। क्लियर। एक देखिए और क्या है, एक है साथियों आपके centre for excellence for revenue research and analysis, इसकी घोषणा हुई थी बजट 2021 और 22 में। अब जाकर ये कहां स्थापित किया जा रहा है, जयपुर के अंदर। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। कौन सा, centre for excellence for revenue research and analysis, याद रखिए। एक आपकी ये देखिए, ये शायद देश का पहला ऐसा राज्य बनेगा राजस्थान जहां पर कौन सी सुविधा उपलब्ध होगी, याद रखिए जीनोम सीक्वेंसिंग यानी आनुवांशिकी अनुक्रमण की जो सुविधा है वो अब कहां प्रदेश में पहली बार, तो याद रखिएगा जयपुर का एसएमएस मेडिकल जो कॉलेज है वहां पर यह सुविधा शुरू करिए। तो ये जयपुर की बात, यहां पर भी ये खासी बातें याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके। ई दाखिल पोर्टल हो या ट्रैफिक पार्क हो या आपके दूसरा स्पोर्ट्स स्कूल हो, पहला भी जरूर ध्यान रखें। अगला देखिए, दो अवार्ड हैं आपके सामने। एक तो है doctor Komal Kothari Smriti life time achievement, जो कौन देता है, तो उदयपुर की एक संस्था पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक कला द्वारा, और इसे सम्मानित किया गया है दो लोगों को, एक तो विजय वर्मा और दूसरे है प्रकाश खाड़गे जो महाराष्ट्र के हैं।
और ये आपके राजस्थान की। याद रखिए, doctor Komal Kothari Smriti life time achievement किस संस्था द्वारा? तो पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक कला के द्वारा, जो कहां पर है? उदयपुर के अंदर। किन्हें दिया गया? विजय शर्मा और प्रकाश खाड़गे को। एक याद रखिएगा, बाण भट्ट पुरस्कार किसे दिया गया? सबसे पहली बात तो ये देती कौन सी संस्था है? तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्था द्वारा दिया जाता है। और सम्मानित किसे किया गया? तो प्रोफेसर बनवारी लाल गौड़, जिनकी कौन सी पुस्तक? तो याद रखिए आयुर्वेदीय कथाष्टकम। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दोनों दोनों doctor Komal Kothari Smriti life time achievement और आपके कौन सा? बाण भट्ट पुरस्कार। नेक्स्ट, एक आपके कल हमने एक संग्रहालय पढ़ा, राष्ट्रीय जनजातीय स्वतंत्रता संग्रहालय है जो आपके बांसवाड़ा में स्थापित किया जाएगा। और एक आज और संग्रहालय है राजस्थानी भाषा साहित्य कला व संस्कृति संग्रहालय, कहां पर स्थापित किया जाएगा? बीकानेर के अंदर। आपको बताओ तो इसी नाम से पहले से एक संस्था बीकानेर में है जिससे एक पत्रिका निकलती है जागती जोत। एक क्वेश्चन ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, प्रदेश का पहला सरकारी होम्योपैथिक कॉलेज कहां पर? तो याद रखिएगा जोधपुर के अंदर। कहां पर खोला जा रहा है? पहला जोधपुर में, याद रखिएगा। वैसे बजट में दो जगह प्रस्तावित हुए थे, जोधपुर और अजमेर, लेकिन सबसे पहले कहां पर खोला जा रहा है? जोधपुर के अंदर। तो प्रदेश का पहला सरकारी होम्योपैथिक कॉलेज कहां पर? जोधपुर में। एक आपकी योजना है जिसका नाम है सौभाग्य योजना। पहली बात तो सौभाग्य योजना का संबंध किससे है? सौ से सौभाग्य और सौर से सौर ऊर्जा से संबंधित है। कहते हैं कि इसी सौभाग्य योजना के तहत सौर विद्युतीकरण में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो राजस्थान। क्यों? क्योंकि सौर ऊर्जा में प्रथम स्थान पर भी कौन सा है? याद रखिएगा राजस्थान। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सौर ऊर्जा के मामले में सबसे आगे हम हैं राजस्थान। एक देखिए तीन प्रकार के, एक तो आपको पूछा जाए कि राजस्थान का वह जिला जहां पर एजुकेशन हब स्थापित किया जाएगा, तो याद रखिएगा जयपुर। और जयपुर का कौन सा सर्किल है? तो JLN। एक है आपके सब रीजनल साइंस सेंटर कहां पर स्थापित किया जाएगा? सब रीजनल साइंस सेंटर, तो याद रखिएगा कोटा के अंदर। और एक चीज और याद रखिए, स्टेट रोड सेफ्टी इंस्टीट्यूट कहां पर स्थापित किया जाएगा? तो झालाना जयपुर में। और झालाना के अंदर पहले से आपको पता है लेपर्ड सफारी है, और राज्य की दूसरी लेपर्ड सफारी भी कहां पर स्थापित की गई? आमागढ़ जयपुर के अंदर, ये भी याद रखिए। तो स्टेट रोड सेफ्टी इंस्टीट्यूट कहां पर? झालाना जयपुर। अगली बात है देखिए कुछ, एक है आपके युद्ध अभ्यास किया गया था 19 से लेकर 25 फरवरी 2022 को, एक युद्ध अभ्यास है, क्या नाम है उसका? ईस्टर्न ब्रिज 6, मतलब कौन से नंबर का? छठा। किन किन के मध्य? तो इंडियन एयरफोर्स वे रॉयल एयरफोर्स ओमान, मतलब हमारे यहां और ओमान के मध्य जो युद्ध अभ्यास हुआ वो कहां पर किया गया? तो याद रखिएगा जोधपुर के अंदर।
ये थोड़ा सा याद रखिए। ईस्टर्न ब्रिज सिक्स जोधपुर के अंदर इंडियन एयरफोर्स व रॉयल एयरफोर्स ओमान द्वारा, ठीक है। एक ये और इंपॉर्टेंट, विश्व की सबसे बड़ी घंटी कहां लगाई जाएगी? तो याद रखिएगा कोटा, चंबल रिवर फ्रंट। घंटी क्या है? ये घंटा ही होगा, क्योंकि जब बजाया जाएगा तो आठ किलोमीटर तक क्या आएगी, इसकी आवाज आएगी। तो विश्व की सबसे बड़ी घंटी याद रखिएगा कोटा। एक आपके गांव है बड़ा चर्चा में, खेड़ावास गांव। सबसे पहले बात तो ये है कहां पर, तो याद रखिए ये है जमुआ रामगढ़ जयपुर में। चर्चा में क्यों है? क्योंकि यहां पर बयासी चांदी के सिक्के मिले हैं। याद रखिएगा कौन सा? खेड़ावास। देखिए राजस्थान का चाहे खेड़ावास हो, चाहे आपके आंचू गांव बीकानेर का हो, ये सब चर्चा में रहते हैं, तो इनका थोड़ा सा ध्यान रखें। तो ये थे आप फरवरी माह दो हज़ार बाईस के राजस्थान करंट जीके के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। कल फिर चर्चा करेंगे मार्च माह से संबंधित करंट जीके। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।